नमस्कार दोस्तों, ओम नमः शिवाय। आज का जो वीडियो का विषय है बहुत ही सुंदर है। आज मैं आप लोगों को बेल के जड़ पहनने के फायदे बताऊंगा कि हमें बेल वृक्ष की जड़ क्यों पहनना चाहिए, और मैं आप लोगों को शास्त्रों में लिखे ही जानकारी बताऊंगा। हमें बेल वृक्ष के वैसे प्राय सभी लोगों को कहना चाहूंगा बेल वृक्ष की जड़ जरूर पहनना चाहिए। अब ये क्यों पहनना चाहिए, इसके पहनने से क्या फायदा मिलते, सारी जानकारी आई इस वीडियो में जानते हैं। सर्वप्रथम जो ज-, तो जानते हैं कि आखिर बेल वृक्ष हमारे लिए क्यों उपयोगी है, हमारे लिए क्यों उत्तम है। तो हमारे शास्त्रों में लिखे हैं कि बेल के वृक्ष, बेल के वृक्ष रुद्राक्ष के वृक्ष से भी बहुत ही पावरफुल है। बेल के वृक्ष तुलसी के भी वृक्ष से बहुत ही पावरफुल है। दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा बेल वृक्ष के बारे में यह भी कहा जाता है दर्शनम बिल्व पत्र से स्पर्शनम पापनाशनम, अर्थात बेल वृक्ष के दर्शन मात्र से पाप दूर हो जाते हैं और स्पर्श करते हैं तो साक्षात आप बेल वृक्ष को स्पर्श नहीं करें बल्कि बाबा भोलेनाथ को स्पर्श कर रहे हैं। बेल वृक्ष को स्पर्श करते हैं तो सभी प्रकार के ये पापों को, कष्टों को, दरिद्रता को दूर करते हैं। स्कंद पुराण के अनुसार बेल के वृक्ष माता पार्वती के पसीने से उत्पन्न हुआ है। चूंकि ऐसा माना जाता है कि इसके जड़ में ब्रह्मदेव, मध्य भाग में भगवान विष्णु तथा संपूर्ण हिस्सों में भगवान शिव का वास माना जाता है। इसलिए यह भी कहा जाता है कि सोमवार के दिन बेल के पत्र को नहीं तोड़ना चाहिए, क्योंकि सोमवार के दिन भगवान शिव इस वृक्ष में जागृत अवस्था में रहते हैं, जागृत रूप में रहते हैं। तो वास्तव में हमें बेल वृक्ष की जड़ क्यों पहनना चाहिए, इसके जड़ किन्हें धारण करना चाहिए, किन्हें नहीं धारण करना चाहिए, आइए सारे जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। इससे पहले सभी लोगों को कहना चाहूंगा कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिखना। चलिए मैं आप लोगों को सर्वप्रथम बेल वृक्ष की कुछ महत्व बता दूं। तो बेल पत्र के वृक्ष में लक्ष्मी जी का वास माना जाता है। इसकी पूजा करने से कोई व्यक्ति अगर सोमवार के दिन शाम के समय में बेल वृक्ष की पूजा करते हैं, इसके जड़ में अगर गंगा जल है या फिर जो कच्चे दूध है, मीठे कच्चे दूध अगर चढ़ाते हैं तो दरिद्रता को ये दूर करते हैं। दोस्तों ये माना जाता है कि बेल के वृक्ष को घर में लगाने से, प्रतिदिन इनके दर्शन करने से पापों से भी मुक्ति मिलती है। और जो व्यक्ति के घर में सुख शांति वैभव की कमी है तो ऐसे व्यक्ति के घर में सुख शांति वैभव सब कुछ प्राप्त होना शुरू हो जाता है।
दोस्तों, ये भी माना जाता है कि बेल के वृक्ष को घर में लगाने से ये वातावरण को शुद्ध करते हैं, क्योंकि भगवान शंकर को बेल के पत्र क्यों चढ़ा जाते हैं, इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं। जब भगवान शंकर ने हलाहल विष को धारण किए, हलाहल विष को पिए, तो उसके गर्मी को भगवान शंकर बर्दाश्त नहीं कर पाए। तो वहां पे उपस्थित सभी देवी देवताओं ने एक वैद्य से उनका उपचार पूछा, तो वैद्य ने बोला कि आप जो है बेल के पत्र भगवान शंकर को खाने के लिए बोले। उसी टाइम से भगवान शंकर को जितने भी देवी देवता वहां पे उपस्थित थे, उपस्थित थे सभी लोगों ने भगवान शंकर को बेल के पत्र चढ़ाए, उन्हें खाने के लिए बेल के पत्र चढ़ाए, क्योंकि बेल के पत्र विषाक्त पदार्थों को दूर करते हैं, शरीर से जो एक प्रकार के बोल सकते हैं जहर चीज है उसे निकालने का काम करते हैं। ये शरीर को शुद्ध करते हैं, मन को पवित्र करते हैं, सांप बिच्छू जैसे जहरीले जीव काटने उसके भी प्रभाव को दूर करते हैं। तो आइए हम जानते हैं कि इसके जड़ हमें क्यों पहनना चाहिए और इसके जड़ आप पहने लेते हैं, धारण कर लेते हैं तो आपके जीवन में क्या परिवर्तन आते हैं, आपके जीवन में क्या परिवर्तन देखने को मिलते हैं, आइए इस वीडियो में विस्तार से जानते हैं। सभी लोगों को कहना चाहूंगा इस वीडियो को आपको ध्यान से देखना है, पूरा देखना है। देखिए, प्राचीन ज्ञान एक यूट्यूब चैनल नहीं बल्कि आप सभी दर्शकों का परिवार है और आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं, आप हमारे व्यूवर्स नहीं बल्कि आप हमारे परिवार के हिस्से। मैं हर दिन बोलता हूं, प्राचीन ज्ञान चैनल में हमारी इस वीडियो में व्यूज आए या ना आए, सब्सक्राइबर बढ़े या ना बढ़े, इससे हमें किसी भी प्रकार का कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर हमारे वीडियो को देख करके आप में से किसी एक भी व्यक्ति का भला होता है तो हम सोचते हैं कि आज यूट्यूब में आकर के जो जानकारी दे रहे वह ज्ञान हमारे सार्थक हुए। तो दोस्तों, जो लोग शनि से परेशान रहते हैं, अधिकतर 90% लोग जब शनि के साढ़े साती अढ़ैया या फिर पौनी दशा आ जाती तो लोग परेशान हो जाते हैं, इधर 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 उधर खूब भागते हैं, खूब झाड़ा फूका के चक्कर में लगते हैं, खूब ज्योतिषों के पास में जाते हैं, लेकिन उन्हें तनिक भी आराम नहीं मिलते। कई लोगों को तो आराम मिलते, लेकिन अधिकतर हमने देखे 70% लोगों को आराम नहीं मिल पाते। तो जो लोग शनि से परेशान है, शनि का मतलब क्या होता है? दुख, दरिद्र, आकस्मिक अभी के साथ में दुर्घटना हो जाना या फिर घर परिवार में कलह हो जाना, जो भी कार्य को करे उस कार्य में सफलता ना मिल पाना, यही शनि है। तो अगर आप इस प्रकार की पीड़ा को सह रहे हैं, भोग रहे हैं, तो आप शनि के साढ़े साती अढ़ैया से परेशान हैं। तो जो लोग बेल के जड़ धारण करते हैं, ऐसे व्यक्ति को शनि के साढ़े साती एवं अढ़ैया दशा परेशान नहीं करते। जो लोग सफल नहीं हो पा रहे हैं, लंबे समय से कुछ कार्य को सोच करके रखें और चाहते हैं कि उन्हें सफलता मिल जाए, सफल होना चाहते हैं, ऐसे व्यक्ति अगर बेल की जड़ पहने तो हर क्षेत्र में उनको सफलता मिलेंगे। जिस भी क्षेत्र में आप जाइए उस क्षेत्र में आपको सफलता मिलेंगे।
ऐसा भी माना जाता है बेल की जड़ शुक्रवार के दिन अगर संध्या के समय में पहना जाए, शुक्रवार के दिन संध्या के समय में अगर पहना जाए तो धन की प्राप्ति होता है, क्योंकि शुक्रदेव भगवान शंकर जी के परम भक्त हैं। और अगर दोस्तों शुक्रवार के दिन बेल की जड़ आप धारण करते हैं तो ना चाहते हुए भी शुक्रदेव को आपको धन देव, धन दौलत सुख प्रदान करना पड़ता है, क्योंकि शुक्रदेव को धन का स्वामी कहा जाता है, सुख ऐश्वर्य का स्वामी कहा जाता है। यह भी माना जाता है जो व्यक्ति बेल की जड़ धारण करते हैं तो ऐसे व्यक्ति को काल सर्प दोष, पितृ दोष, गौ हत्या जैसे जो बड़ा दोष लगे हैं, पाप लगे हैं, पहनने मात्रा से दूर होते हैं। लेकिन इसके पहनने को कुछ नियम भी हैं। इसके जड़ को पहनने से पहले दूध में स्नान करा करके पहनना होता है। दोस्तों जो भी व्यक्ति बेल की जड़ धारण करते हैं, पहनते हैं, ऐसे व्यक्ति भगवान भोलेनाथ की कृपा के पात्र हो जाते हैं। भगवान भोलेनाथ स्वयं ऐसे व्यक्ति की रक्षा करता है। रुद्राक्ष से भी बहुत ही ज्यादा पावरफुल माने गए हैं बेल की जड़। अगर आप स्वयं की अध्यात्म उन्नति करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी अध्यात्म उन्नति हो, हर क्षेत्र में आपको तरक्की मिले, सफलता अब की कदम चूमे, तो बिल्कुल आप जो बेल की जड़ धारण करें। दोस्तों ये हमें दुर्घटना से भी बचाता है एवं नवग्रह के पीड़ा से भी हमें बचाने का काम करते हैं। लेकिन बेल की जड़ को धारण करने की कुछ नियम है। बेल की जड़ को चांदी में ही पहनना चाहिए। चांदी में क्यों पहनना चाहिए? क्योंकि चांदी को माता पार्वती का रज कहा जाता है। चांदी माता पार्वती की स्वरूप है और बेल के वृक्ष भी माता पार्वती की ही रूप हैं, क्योंकि माता पार्वती के पसीने से ही उत्पन्न हुआ है। दोस्तों इसके जड़ को पहनने से पहले दो घंटे के लिए गंगा जल में डुबा करके रखना होता है, फिर आप जो धूप दिखा करके पहन सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा, इसके अशुद्धि दूर करने के लिए आप इन्हें पंचामृत में स्नान कराइए। पंचामृत में जैसे कि गंगा जल, घी, दूध, शहद, इस प्रकार से आपको पंचामृत पांच प्रकार की चीज ले लेना है और फिर आपको इसे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए पंचामृत में डुबा करके रखना है। दूध, दही, घी, गंगा जल और शहद, इस प्रकार के पंचामृत में कम से कम दस से पंद्रह मिनट तक डुबा करके आपको रखना है और धूप दिखा करके चांदी की ताबीज में डाल करके आपको इसे पहनना है, तो आपको बहुत लाभ मिलेंगे। जिस भी क्षेत्र में जाइए आपको तरक्की मिलेंगे, आपके दुश्मन आपके तलवे चाटेंगे, सफलता आपकी कदम चूमेंगी। जिस भी क्षेत्र में हाथ रखेंगे, अगर आप मिट्टी में हाथ रखेंगे तो मिट्टी आप, आपके लिए सोने जैसा हो जाएंगे। कहने का मतलब है कि जिस क्षेत्र में जाइए उस क्षेत्र में आपको सफलता मिलेंगे। दिन दुगनी रात चौगुनी आपके तरक्की होंगे बेल की जड़ पहनने के बाद।
अगर आप चाहते हैं बेल की जड़ हमसे खरीदना चाहते हैं तो हम वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे। आप हमारे द्वारा जागृत किए हुए, संस्कारित किए हुए बेल की जड़ मंगवा सकते हैं। दो से तीन दिनों के बाद हमारे वेबसाइट prachin gyan store dot com में आपको ये सारे चीज मिल जाएंगे। दोस्तों, हम काफी मेहनत करते हैं, काफी प्रयास करते हैं कि हमारे सब्सक्राइबर जितने भी लोग हमसे जुड़े हुए हैं, सबका भला हो, सबका कल्याण हो, सब लोग धन दौलत से परिपूर्ण बने रहे, सबको सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति हो। हमारा एक ही मकसद है, जनहित एवं जन कल्याण करना। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सभी सर्वे निरोगमया, सभी सुख हो, सभी निरोग हो। आप चाहे तो स्वयं भी इसे जागृत करके पहन सकते हैं। एक माला कम से कम भगवान शंकर के नाम लेकर के आपको इसे जागृत कर लेना है, फिर आप इसे धारण कर सकते हैं, आपको उतना ही लाभ मिलेंगे। लेकिन हम इसे ब्राह्मणों से संस्कार करवाते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि बेल के जड़ के बारे में जो चमत्कारिक एवं दिव्य फायदे बताए हूं, ये आपके जीवन में मंगलमय एवं कल्याणकारी साबित जरूर होंगे। तो आशा करता हूं कि इस वीडियो को आप अपने तक सीमित नहीं रखेंगे, जनहित एवं जन कल्याण के लिए इसे आगे जरूर शेयर करेंगे। हो सकता है आपके एक छोटे से शेयर किसी की जिंदगी को बर्बाद होने से बचा ले। तो जनहित एवं जन कल्याण के लिए इसे आगे जरूर शेयर करिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।